आज क्यों हम लोग बाबा साहिव भीमराव अमितकर जी का महाफ्रिणमार दिवासा और जनम दिवसंदुग मनाते हैं महाफ्रिणमार इसके पीछे तक कोई कारण है बहुत लोग जनम लेते हैं बहुत लोग चले जाते हैं लेकिन आज लेकिन आज हम लोग इनका जनम दिन और पुन्ति थी दोलो मनाते हैं इसलिए मनाते हैं कि बाबा साहिव अमितकर का जो चिंतन थी जो सोंच था जो द्रिश्टी थी जो देश और समाज के लिए जो संधर्स किया साहिद पुतना संधर्स इस देश में किसी नहीं किया जीतना की बाबा साहिव भीम रव अमितकर कर लिए और इनके लिए किया इस देश की जनता के लिए किया अपने लिए नहीं किया तरदों जवाने में बाबा भीम्राव अम्बेरकर दुनिया के सबसे अच्छे जिवानों में परदों के बानें राटाव. लेकार लेकिन इंसान को पानी पीने का इजाज़त नहीं तो नहीं थी नम का खोड़ने का इजाज़त नहीं थी जादत नहीं थी और जवाने में उनसे कोई छुवाता नहीं का कोसर दूर रहता था हमारी उमेश भाइद है कहा कि पाइल गाड़ी वाले लोग भी उनको बैठा कर गुसरे जगर नहीं दे जाते हैं कि मैं छुआ जाओंगा तुम निश्याफोग इसे आपको हमको पहना लेने की जरूर था है बावा साहिब भीमरव वंबेदकर लोग पिकट प्रस्थितियों में जहां कि पढ़ने का अधिकार नहीं था उस समय उस प्रस्थितियों से लड़कर के बावा साहिब भीमरव वंबेदकर ने दुनिया के जो पांच है हमारे गुपुत बावु ने कहा कि दुनिया में वर्ड में जो छोब बिद्वान थे उसमें भीम्राव अम्बेदकर का विएक विदा आस्थान थे भारत का सबसे बड़ा बिद्वान और भारत का आज तक जितनी डिग्रियां लोगों में लिया है मैं समाजता हूं विशाज आज ये महेंदर वाहूं अम्बेदकर जिलेसा डिग्री किसी के पास नहीं है नहीं है और वो डिग्री धारी नहीं वो मेरिट धारी थे आज